आप जो ब्रीफिंग रखा है इस इस रिगार्डिंग डिटेक्शन एंड रिकवरी ऑफ प्रॉपर्टी अफेंडर दिन में घरफोडी करने वाले दो मुख्य आरोपी उनको पकड़ा है आरोपी नमबर वन है मौमद शेबाज उर्फ घुंगरू इसका अल्री काफे रिकवर्ड है यह जो है हमारा में आरोपी है इसके साथ वालो जो आरोपी है आरोपी नमबर टू मौमद जुबेल उर्फ जबीर बरकत अली हैदरी यह दो आरोपी जो है डे टाइम में घरफोडिया करते थे कम से कम तीन महीनों से इनका प्रमान चालू था और अभी तक जो निश्पन हुआ है नागपूर ग्रामीन युनिट में टोटल मिला के अपनियों पर किता है ग्रामीन में सत्रा घरफोडिया इन्होंने किया है इसके अलावा इनको पूच्टाच करने पर फाइनली इन्होंने वर्दा चिला के तीन घरफोडिया का जो है कबूली किया है इसके अलावा एक गुने का जो है ये भी कबूली दिया है विच इन मध्यप्रदेश सीवनी डिस्टिक्ट मध्यप्रदेश में तो ऐसे कुल मिला के इंटो ट्वेल ट्वेंटी वन जो है नागपूर ग्राम के लसी बी टीम ने और रिगार्डिंग दे रिकवरी आस्पेक्ट रिकवरी के दौरान में भी हमने दो को आरोपी बनाया है यानि जो भी चोरी का माल है वो आरोपी नमबर त्रीन सलावद्दीन वल्द समसुद्दीन पतान इसके थ्रू आरोपी नमबर चार योगेश दामोदर श्री रंग इसको दिया जाता था जो की सोना जो भी माल है वो बेशता था तो इन टोटल चार अक्यूजड है एंड ट्वेंटीवन अफंस अव बिन डिटेक्टेड एंड रिगार्डिंग दर रिकवरी रिकवरी हमने इन टोटल थर्टीवन तुले एक ग्राम सोना जो है रिकवर किया है जो आज के दिन में मार्केट प्राइजस के हिसाब से 17.38 लाक्स का अमौन बन रहा है एंड यह हो गया है हमारा गोल्ड का रिकवरी जो स्टोलन मुद्यमाल है उसके अलावा केस में जो मुद्यमाल की जो यूज की जाती है उसका अगर कुल मिला जाए तो यह टोटल इतने गुनों का जो है रिकवरी कुल बलाके 18,69,000 का अमौ सब्सक्राइब जो है इसमें जो है इनके अंडर में LCB की टीम एड़ेट बाइपी आई कोकारे और हमारे एक एक रांक के जो अनील राउत, करमलवार और ठाकूर इनोंने जो है अपने अपने टीम्स के हिसाब से वर्क आउट किया है इसे वज़े से आपको आज के दिन में हम बॉदर कर रहे हैं अपने नागपूर ग्रामीन पोलिस के यूनिट के LCB की टीम ने पिछले तीन महीने उसे जो डे टाइम में दिन के दिवस के टाइम में जो गरफोडिया हो रही थी उसके अंडर में जो है दो आरूपियों को पकड़ा है आरूपि क्रमांग वन मोहमद शहबाज उर्फ घुमरू और आरूपि क्रमांग दो मोहमद जुबेल उर्फ जाबीर ये दो आरूपि जो है दिन के टाइम में घरफोडियों को प्रमान करते थे और इन दोनों से जो है अभी तक जो माहिती हमने निकाली है उसके इसाब से एकुन 21 यानि 21 एकीस गुने जो है निश्पन हुए हैं जिसमें से 16 गुने जो है नाटपुर ग्रामीन के हैं बाकी वर्दा जिले के और मध्यप्रधेश के 70 जिले के हैं और जो मुद्यमाल अभी तक हमने जब्त किया है उससाब से जो चोरी किया गया माल है उसमें से 31 तुला एक ग्राम का सोना जो है रिकावर किया है और चोरी में यूज़ करने वाले जो मुद्यमाल है उसका एकुन कीमत मिला के 18 लाग करीब 70 हजार का जो है मुद्यमाल अभी तक रिकोर्थ किया है साथ ने दो आरोपी के अलावा दो और आरोपीों को भी निश्पन किया है और उनको भी हमने अटक किया है जो की चोरी किया गया जो सोना है उसको बीचने में जो है ने आरोपीयों को मदब करते हैं इसके अरोपी जो है दोनों आरोपीयों का काफी लंबा जो है हिस्ट्री है प्रोपर्टी एफेंसेस में तो वो अपनी तरह से कुछ रेकी वगरा कुछ नहीं करते थे बट नापपूर सिटी को चोड़के बाकी जिल्ले में जितने भी मोटे टाउन वगरा है टाउन प्लेसस में जो भी अच्छे अफिलेंट या प्रॉस्परेस थोड़ा बहुत घर वगरा मिडल क्लास सोसाइटी के जो घर होते हैं उनको आइडेंटिफाई करके और जिस गर में ताला लगा हुआ है ऐसे गरों में दोपेर के टाइम में जो है दिन के टाइम में दोपेर के टाइम में वो जो है टार्गेट करके एंट्री करते थे उसका में दर्वाजा या आगे का या पीछे का जो दर्वाजा होता है उस दोनों भी मेन जो रोपी है वो नागपूर के ही रहने वाले हैं अपने कामथी एरिया के रहने वाले हैं और इन पे अलड़ी काफी गुने है लगबग अभी के लिए तो सोला सोला है सोला गुने का तो प्रिवियस रिकॉर्ड है इनका अबी के सेवनी डिस्टिक में एक गर्फुरी जो है इन्होंने तबूली दिया है इसके अलावा भी और कहीं पे किया है वो भी हम वर्क आउट कर रहे हैं इस यस अभी जो टुपल दो इनकी मदद करने वाले दो और आरोपियों को पकड़ा है जिसमें से एक जो है सोनार है जो इनका चुराया गया सोना जो है वो बेचता था तो रिसीवर था तो इसके अलावा अगर एक आदा और और भी कोई सोनार है क्या ये भी हम वरिफाई कर रहे हैं अगर ऐसा है हमने रिकवर किया है जिसमें से एक उन जिसका कीमत आज के दिन में जोड के बनता है 17,38,000 सिर्फ सोने का एंड ये इडिस नॉट दे एंड अफ रिकवरी यानि जो जितने केसे डिटेक्ट हुए हैं उसके चोरी किये गया माल अगर मिला के देखे तो इससे कही जादा है चोरी किया गया माल तो हम वर्क आउट कर रहे हैं कि रिकवरी इसके आगे भी हम करें